हेलो भाइयों, कैसे हो आप सब? मैं हूं प्रियांश। ये जो कि आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये बिलोंग करती है इस कार को। ये है Renault Kwid, जिसका स्टार्टिंग प्राइस मात्र चार लाख सत्तर हज़ार एक्स शोरूम से स्टार्ट होता है। टॉप वेरिएंट जाता है छः लाख पैंतालीस हज़ार एक्स शोरूम तक। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी R X T second top variant के बारे में, जिसकी कॉस्ट आपको पड़ती है पाँच लाख अड़सठ हज़ार रुपये एक्स शोरूम और मोटा मोटा साढ़े छः लाख के करीब आपको पड़ती है ऑन रोड Lucknow. तो इस प्राइस पॉइंट में आपको क्या फीचर्स मिल जाते हैं इस कार में, आज इसी के बारे में डिटेल में बात करते हैं। कलर ऑप्शंस की बात की जाए तो Renault Kwid में आपको fairy red, silver, bronze, blue, white, साथ में आपको मिल जाता है ड्यूअल टोन का ऑप्शन। वेरिएंट्स की बात की जाए तो इस कार में आपको R X C, R X L, R X L optional, R X T और क्लाइंबर जैसे वेरिएंट्स मिलते हैं। बट अगर आप इसके R X L optional variant में जाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, because कम पैसे में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करेंगे इसके इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको मिलता है सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन, वन लीटर का पेट्रोल, 68 bhp की पावर निकालता है 91 एनएम के टॉर्क के साथ। माइलेज ये 22 तक आराम से निकाल देती है। इस RXT variant में आपको रिमोट की ऑफर की जाएगी, पीछे आपको रेनो का लोगो और दूसरी वाले की आपको नॉर्मल सी फिजिकल ऑफर की गई है। चलिए अब शुरुआत करते हैं इसके एक्सटीरियर से, उसके बाद बढ़ते हैं इस कार के इंटीरियर की तरफ। कार की डायमेंशंस आपको स्क्रीन पे शो हो रही होगी, जिससे आप पता कर सकते हैं क्या इसकी लंबाई चौड़ाई है। फ्रंट की प्रोफाइल आपको 1.5 मीटर की चौड़ाई के साथ देखने को मिलती है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो इस वेरिएंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए गए हैं हाई बीम लो बीम के लिए। ऊपर आपको मिल जाती है काफ़ी बड़ी सी इंडिकेटर की प्लेसमेंट, जिसका साइज आप एक बार देख लीजिए काफ़ी बड़ा सा है। नीचे की ग्रिल पूरी ब्लैक ही आपको ऑफर की गई है। अब बात करते हैं इसके सेंटर की, तो काफ़ी बड़ा सा आपको मिलता है रेनो का लोगो, पूरी ब्लैक फिनिश में आपको मिलती है ग्रिल क्रोम इंसर्ट्स के साथ, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने में। साइज आप देख लीजिए, लोगो कितना बड़ा सा आपको मिलता है। यहाँ पर आपको टू इन का ऑप्शन मिल जाएगा। और भाई ये है पूरा सामने से फ्रंट फेशिया। बात की जाए कार के ग्राउंड क्लियरेंस की, एक सौ चौरासी एम एम का है। खराब रास्तों में आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होने वाली है। बोनेट का एरिया पूरा फ्लैट साइज सिंगल आपको दिया गया है, वॉशर सिंगल आपको मिलता है, वाइपर। रूफ की बात की जाए तो सिर्फ आपको दे दिया गया है पावर एंटीना। अब आ जाते हैं इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड से भी देखिए काफ़ी बेहतरीन से आपको लुक्स मिलते हैं। अब बात करते हैं इसके व्हील प्रोफाइल की, तो इस वेरिएंट में आपको 14 इंच के स्टीलियम ऑफर किए जाते हैं व्हील कैप के साथ। ये है कुछ फ्रंट का सस्पेंशन ट्रेवल, और भाई ये है इसके सिल्वर फिनिश के व्हील कैप्स, जिसपे आपको रेनो का लोगो भी मिलता है। सीएट के टायर्स हैं। टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो यहाँ पर आपको एक सौ पैंसठ सत्तर आर फोर्टीन का पूरा टायर प्रोफाइल देखने को मिलता है। काफ़ी चौड़ी सी ब्लैक कलर की क्लैडिंग आपको मिलती है टायर्स के ऊपर। फेंडर पूरा क्लीन है because जो इंडिकेटर की प्लेसमेंट है वो आपको दे दी गई है साइड मिरर्स पे। बॉडी कलर पे आपको ऑफर किए जा रहे हैं बढ़िया सी इंडिकेटर्स के साथ। और ये है इनका कुछ ओवरऑल साइज। अंदर से आप एडजस्ट कर पाएंगे, फोल्ड आपको मैनुअली करना पड़ेगा। ए पिलर इसका है बॉडी कलर पे, बी पिलर आपको मिलता है मैट ब्लैक फिनिश में। और ये है डोर के हेडर्स, पूरे आपको मिलते हैं ब्लैकआउट। भाई ये कुछ आपको ब्लैक कलर पे 1.0 का स्टिकर मिल रहा है। ब्रेकिंग की बात की जाए तो पीछे आपको दिए गए हैं ड्रम और फ्रंट में आपको मिल जाते हैं डिस्क ब्रेक। पीछे भी आप काफ़ी चौड़ी सी क्लैडिंग देख सकते हैं। और ये इसका फ्यूल फिलर कैप है, 28 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिल जाती है इस कार में। अब बात करते हैं इसकी बैक प्रोफाइल की। काफ़ी बढ़िया सी आपको बैक प्रोफाइल यहाँ पर देखने को मिलती है। सिंपल सोबर सी ये काफ़ी अच्छी लग रही है। ऊपर आपको दिया गया है मिनी स्पॉइलर, सेंटर में आपको मिलता है हाई माउंट स्टॉप लैंप। यहाँ पर आपको Renault Alambagh का स्टिकर, कोई भी गाड़ी परचेज करनी है यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। रेनो का लोगो, रिवर्स कैमरे के प्लेसमेंट, क्विड की बैजिंग, यहाँ पर अपनी आप की को इंसर्ट करके बूट को अनलॉक कर सकते हैं। साइड में आपको रेनो की बैजिंग मिल जाएगी। टेल लैम्प्स की बात की जाए तो आपको हेलोजन बेस ऑफर किए जा रहे हैं, जिसके अंदर आपको इंडिकेटर, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट मिल जाती है। नीचे आपको दिए गए रिफ्लेक्टर्स, तीन आपको मिलते हैं पार्किंग के सेंसर के पॉइंट्स। चलिए अब करते हैं इसके बूट को अनलॉक। तो अपनी की को आप यहाँ पर इंसर्ट करके बूट को अनलॉक कर सकते हैं। और ये इसका कुछ boot opening area, parcel tray भी आपको मिलती है इस वेरिएंट में। बूट स्पेस की बात की जाए तो टू सेवन नाइन, दो सौ उनहत्तर लीटर का आपको बूट स्पेस ऑफर किया जा रहा है। ये कुछ स्पेस है काफ़ी बढ़िया सा। कोई भी लैंप आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। स्पेयर व्हील की बात की जाए तो नीचे आपको मिलता है टूल किट के साथ। स्पेस काफ़ी बढ़िया सा है छोटी कार के हिसाब से। सीट आप फोल्ड कर सकते हैं, यहाँ पर आपको लीवर वगैरह मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट फोल्डेबल सीट्स हैं। दोबारा ज़रा इसको बंद करते हैं सही से। ये तो होगी ओवरऑल इसके बूट स्पेस की बात। अब चलते हैं इसके सीधा ड्राइविंग सीट पे और बैठ के सारे features one by one cover करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके डोर पैड की, तो आपको पूरा ब्लैक में ही ऑफर किया जाएगा और नीचे आपको मिल जाता है काफ़ी सारा स्टोरेज, बॉटल होल्डर वगैरह। ये इसका डोर ओपनर, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस आपको मिलता है और ये है फ्रंट का पूरा कैबिन। सीट्स आप देखेंगे पूरी ब्लैक आपको मिलती हैं, साइड में आपको मिलती है रेड स्टिचिंग। ये सामने का पूरा डैशबोर्ड। नीचे आपको मिलते हैं ऑटोमेटिक के pedals, brake and acceleration, because अभी आप ऑटोमेटिक वेरिएंट देख रहे हैं। साइड में आपको बोनेट ओपन करने के लिए यहाँ पर लीवर दे दिया गया है। ये जो आप ऊपर लीवर देख रहे हैं इससे अपने आप साइड मिरर को एडजस्ट कर पाएंगे। फोल्ड आपको मैनुअली करना पड़ेगा। ये है कुछ फ्रंट की पूरी सिटिंग, ब्लैक में आपको मिलती है, साइड में आपको मिलता है रेड कलर। सिर्फ रिक्लाइन का ऑप्शन है। फ्यूल कैप, बूट ओपनर आपको नीचे मिलता है। चलिए बैठते हैं इस गाड़ी के अंदर। मेरी हाइट है पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास, मैं आराम से यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। बम्पर टू बम्पर आप इसको आराम से ड्राइव कर सकते हैं बिकॉज विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी मिलती है आपको आगे से। करते हैं इसके इग्निशन को ऑन। यहाँ पर आपको मिलती है ऐसी कुछ की जिसको आप यहाँ पर इंसर्ट करके अपने इग्निशन को ऑन कर सकते हैं दो बार प्रेस करके। और भाई ये इसका क्लस्टर जो मिलता है आपको डिजिटल, सारी चेकलाइट, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगी।
बीच में आपको काफ़ी बड़ी सी एमआईडी मिलती है, ये इसका स्पीडोमीटर, नीचे आपको मिलती है सारी चेक लाइट्स और यहाँ पर आपको trip A, trip B, range, mileage सब कुछ शो करता है। बाकी साइड में आपको दे दिया गया है टैगोमीटर। अपनी एमआईडी को आप साइड में आपको लीवर मिलता है, इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं। Trip A, trip B, range, mileage, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखने वाली है। ये तो होगी इसके क्लस्टर की बात। स्टीयरिंग के पीछे आपको वाइपर के कंट्रोल्स और यहाँ पर मिलते हैं हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। ओवरऑल स्टीयरिंग की बात की जाए तो ब्लैक आपको मिलता है, बीच में आपको दिया गया है रेनो का काफ़ी बड़ा सा लोगो, साइड में आपको मल्टीमीडिया के सारे कंट्रोल्स और यहाँ पर आपको कॉल के मिलते हैं सारे कंट्रोल्स। अब आ जाते हैं इसके सेंटर कंसोल की तरफ। दो एसी के वेंट्स आपको ऊपर मिलते हैं और ये जो आप टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देख रहे हैं आठ इंच का आपको मिलेगा। इसमें आपको सिर्फ दो ही स्पीकर्स मिलते हैं, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले दोनों ये सपोर्ट करता है। टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है इसका। रिवर्स कैमरे की क्वालिटी की बात की जाए तो ये इसका कुछ गियर नॉब आपको मिलता है बिकॉज ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है। तो भाई ये इसका रिवर्स कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पूरी गाइडलाइंस वगैरह आपको सब कुछ यहाँ पर शो होने वाली है। ये तो हो गई इसके ओवरऑल टच इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात। इसी के नीचे आपको बीच में मिलता है हैसलाइट का button, tick tock tick tock. Side में आपको मिलते हैं पावर विंडो के कंट्रोल्स, यहाँ पर सेंटर लॉकिंग आपको मिल जाएगी। एसी के आपको दिए गए हैं सारे कंट्रोल जो कि मैनुअल हैं। बाकी नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलते हैं चार्जिंग के पोर्ट्स, ये ट्वेल्व वॉट का सॉकेट, यहाँ पर यूएसबी पोर्ट, दो कप होल्डर्स आपको मिल जाएंगे। ये इसका गियर नॉब, ऑटोमेटिक वेरिएंट आप देख रहे हैं, मैनुअली परचेस कर सकते हैं। काफ़ी यूनिक से डिज़ाइन में आपको मिलता है। साइड में क्रोम की सराउंडिंग है, मैनुअल आपको दिया गया है हैंड ब्रेक, यहाँ पर काफ़ी सारा स्पेस है। सामने डैशबोर्ड पे आपको क्विड की मिलती है बैजिंग जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की, उससे पहले आप स्पीकर्स देख लीजिए, दो आपको मिलते हैं आगे, और ये है इसका ग्लव बॉक्स। स्पेस काफ़ी अच्छा है। ऊपर आपको मिलता है manual day night I R B M, यहाँ पर आपको लाइट के बटन्स, माइक की प्लेसमेंट। पैसेंजर साइड आपको कोई मिरर नहीं मिलेगा, ना आपको ड्राइवर साइड कोई मिरर ऑफर किया जा रहा है। ये तो होगी ओवरऑल इस कार के इंटीरियर की बात। तो मैंने अपनी सीट आगे वाली अपने हिसाब से पूरा एडजस्ट कर ली है। अब चलते हैं इसके रियर पैसेंजर सीट्स पे, बैठ के चेक करते हैं वहाँ पर आपको स्पेस कितना मिलता है, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पैसेंजर्स के लिए। करते हैं इसके डोर्स को बंद। अब चलते हैं इसके पीछे वाली सीट्स पे। सबसे पहले बात करते हैं इसके डोर पैड की, तो आपको पूरा ब्लैक में दिया गया है। यहाँ पर आपको पॉइंट ऑफ कंट्रोल, ये इसका डोर ओपनर, और ये है पीछे की पूरी सेटिंग पोजीशन ब्लैक में आपको मिलती है। पीछे दो हेडरेस्ट हैं जो फिक्स है, आप इनको एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। बैठते हैं इस गाड़ी के अंदर। जैसे कि मैंने आपको बताया था मेरी हाइट है पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास। आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है। स्पेस काफ़ी अच्छा है, मैं आराम से यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। लेग स्पेस पूरा आप यहाँ से देख सकते हैं। एसी वेंट्स आपको रियर में तो देखने को नहीं मिलते हैं, साइड में आपको दे दिया गया है ग्रैब हैंडल। साइड का पूरा डोर पैड आप देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया सा।
चलिए इस कार के ओवरऑल इंटीरियर की तो बात हो गई, अब निकलते हैं इस गाड़ी के बाहर, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो इसमें आपको ABS with EBD, centre locking, power door lock, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, anti theft device, speed alert और फ्रंट के आपको मिल जाते हैं दो एयर बैग्स। अब बात की जाए दोबारा से प्राइसिंग की, तो अभी आप देख रहे हो इसके आर एक्स टी वेरिएंट को। अगर आप इसको मैनुअल में परचेस करते हैं तो पाँच लाख अड़सठ हज़ार एक्स शोरूम प्राइस है इसका और छः लाख पचास हज़ार के करीब पड़ती है ऑन रोड Lucknow. और अगर आप इसको ऑटोमेटिक में परचेस करते हैं तो छः लाख तेरह हज़ार एक्स शोरूम प्राइस है इसका और मोटा मोटा सात लाख के करीब आपको पड़ती है ऑन रोड Lucknow. तो मैनुअल से आपको यहाँ पर पचास हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा ऑटोमेटिक वेरिएंट के लिए। तो यही थी Renault Kwid अपने सेगमेंट की सबसे सस्ती कार। अगर आपका बजट कम है तो आप इस कार पे जा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया सा ऑप्शन है जिसमें आपको काफ़ी बढ़िया से फीचर्स मिल जाते हैं कम प्राइस रेंज में। अगर आपने भी प्लान कर लिया है रेनो की कार परचेज करने का तो आप विजिट कर सकते हैं Renault Alambagh Lucknow, जहां पर आपको मिलती है काफ़ी अच्छी सी डील्स। मैं प्रियांश आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।